subscribe कीजिए cook with nuzhat को और बेल आइकन को दबाइए ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ bread roll banane ki recipe. ये बहुत ही tasty बनती है, बहुत ही क्रिस्पी बनती है। आपको ये बहुत पसंद आएगा, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी stuffing बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर एक पैन लिया मैंने, पैन को गर्म होने देंगे। एक टेबल स्पून oil डालेंगे। Stuffing में बहुत ज़्यादा oil की ज़रूरत नहीं पड़ती, इसलिए मैंने एक टेबल स्पून डाला है। और इसी के साथ डालेंगे एक कटी हुई हरी मिर्च। आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो ज़्यादा डाल लें। थोड़ा सा इसे सोटे करेंगे। अब हम इसी में डालेंगे एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और एक मिनट के लिए इसे अच्छे से भून लेंगे ताकि इसका थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून फ्रोज़न matar. अगर मटर नहीं है तो इसमें मूंगफली के दाने भी ऐड किए जा सकते हैं। इसे हम दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे मसालों के साथ। देखिए दो मिनट के लिए मैंने इसे भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कटा हुआ टमाटर और इसे अच्छे से मिला लेंगे थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाने तक। अब हम इसी के साथ डालेंगे कुछ powder masale. यहाँ पर मैंने लिया है वन टीस्पून से थोड़ा सा कम नमक लिया है, हाफ टी स्पून लाल मिर्चों का powder लिया है, आधा टी स्पून धनिया powder, आधा टीस्पून से थोड़ा सा कम haldi powder लिया है। ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। मसालों को अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि मसाले जले नहीं, और अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। और मिलाते हुए इसे थोड़ा सा मसाले को अच्छे से भून लेंगे। देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं, टमाटर सॉफ्ट हो गई है। और यहाँ पर मैंने लिया है तीन medium साइज़ के आलू। इसको हम हाथों से इस तरह से क्रम्बल कर लेंगे। बहुत ज़्यादा फाइन मैश नहीं करेंगे, हमें मसाले में डालकर भी मिलाना है। अब हम आलू को इसमें डाल देंगे, अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। और देखें जो बड़े बड़े टुकड़े रह गए हैं उसे हम इस तरह चम्मच से दबाते हुए इसे इस तरह से तोड़ लेंगे और अच्छी तरह से मसाले में कोट कर लेंगे। बहुत ही tasty stuffing बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया पत्ता डाल देंगे कटा हुआ, अच्छी तरह से मिला लेंगे एक मिनट के लिए। Stuffing बनकर तैयार है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसे थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे।
और जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तब हम bread roll बनाएंगे। यहाँ पर मैंने छः ब्रेड के slices लिए हैं। ब्रेड के किनारों को हम कट कर लेंगे। इससे बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन थोड़ा सा फिनिशिंग के लिए इसे काट लेंगे। एक कट कर लिया मैंने और सारे को इसी तरह से मैंने कट करके तैयार कर लेंगे। सारे कट कर लिया मैंने और stuffing भी ठंडी हो गई है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। ये भुना हुआ होममेड गरम मसाला है। अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। अच्छी तरह से इसे हम मिला लिया मैंने और थोड़ा सा हाथों में तेल लगा लेंगे और इसे इसके रोल बना लेंगे stuffing के। Stuffing के रोल बना लेने से आसानी होती है रोल बनाने के टाइम। इस तरह से इसे बना लेंगे। देखिए छः बना करके मैंने तैयार कर लिए हैं और प्याले में पानी रखा है मैंने। ब्रेड को इसमें डिप करेंगे और जितने अच्छे से हो सके इसका पानी निचोड़ देंगे अच्छे से। बहुत ज़्यादा गीली नहीं रहनी चाहिए ब्रेड। अब हम इसमें stuffing के रोल डालेंगे और ब्रेड से अच्छे से कोट कर देंगे। इस तरह से हाथों से दबाते हुए रोल बना लेंगे। बहुत ही आसानी से चिपक जाती है। देखिए मैंने दूसरे को भी इसी तरह से बनाया, सारे बना करके तैयार कर लिए मैंने। और यहाँ पर मैंने पैन में oil डाला है। Oil को गर्म होने देंगे, बहुत ज़्यादा oil गर्म नहीं करेंगे। थोड़ा सा हाथों से देखें तो अच्छी हीट आ रही है। अब हम इसमें bread roll डालेंगे। Crispy bread roll banane के लिए बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना फ्लेम को और oil भी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। और मीडियम हाई पर हम इसे फ्राई करेंगे और फ्लेम को लो और हाई करते रहेंगे अपने हिसाब से। थोड़ा थोड़ा सा oil डाल देंगे इसके ऊपर। देखिए इस तरह से इसे पलट लेंगे, नीचे की तरफ से इसे सिक गई है। और अच्छी तरह से अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होने तक हमें इसे फ्राई करना है। बहुत ही इसका सुनहरा कलर हो गया है, बहुत ही अच्छा। इस पॉइंट पर अब हम चूल्हे को बंद करेंगे। और बहुत ही crispy bread roll बनकर तैयार हुई है। इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। और एक बार की bread roll तलने में सात से आठ मिनट तक का समय लगता है, तभी बहुत अच्छी crispy bread roll बनकर तैयार होती है। देखिए बहुत अच्छा इसका कलर आया है और बहुत ही क्रिस्पी भी बनी है। Bread roll बनकर तैयार है। इसे आप अपनी मनपसंद की चटनी, टमाटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं।
और वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कीजिएगा। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको बहुत पसंद आएगा। और recipe पसंद आई तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कीजिएगा। एक बार फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, गुड बाय।